गाइस, आमतौर पे आप सभी स्टूडेंट अगर o level का फॉर्म फिल की हो तो ये परेशान रहते हो कि अगर इंस्टीट्यूट से फॉर्म भरा गया है तो ये आप चेक कर पाओगे कि हमारे फॉर्म आगे प्रोसेस हो पाया है कि नहीं हो पाया है। इनफैक्ट हमारा फॉर्म भरा भी गया है कि इंस्टीट्यूट के माध्यम से या नहीं भरा गया है। तो ये सारा स्टेटस आप घर बैठे अपने मोबाइल पे चेक कर सकते हो बहुत ही सिंपल आसान तरीके के साथ। आइए हम समझते हैं कि सिंपल हम नाइलिट के website पर से o level या ए लेवल या जितने भी एग्जामिनेशन आपके फॉर्म भरे जाते हैं उसका स्टेटस आप प्रॉपर तरीके से कैसे चेक कर सकते हैं, जिससे हमें ये पता चलेगा कि प्रॉपर जो हमारा फॉर्म है अब तक का स्टेटस क्या है, फॉर्म भरा गया है तो कितने पेपर भरे गए हैं, इनफैक्ट उसका फ़ीस पेमेंट हुआ है या नहीं हुआ है, और अगर हुआ है तो वो फॉर्म का कौन सा स्टेटस हमारा मीन्स किस स्टेज तक हमारा फॉर्म अभी तक रुका हुआ है, आगे प्रोसेस होगा या नहीं होगा, ये कंप्लीट स्टेटस आप अपने मोबाइल पे कुछ स्टेप में आप सीख सकते हैं। समय न गवाते हुए आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मैं आपका दोस्त आशीष। आइए सबसे पहले समझते हैं नाइलिट की website पे हम विजिट करेंगे और स्टूडेंट पोर्टल यहाँ पे ओपन कर लेंगे। एग्ज़ाम एप्लीकेशन फॉर्म का स्टेटस चेक करने के लिए आप website पे आने के बाद यहाँ पे आप लॉगिन कर लेंगे यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के साथ। यूज़र आईडी पासवर्ड के साथ जैसा आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो आपका यहाँ पे नाइलिट स्टूडेंट का जो आपका पोर्टल है डैशबोर्ड वो पूरी तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, बस यहाँ पे कोर्सेज पे जाना है और माई कोर्सेज पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। व्यू डिटेल पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कंप्लीट जितने फॉर्म आप अप्लाई किए रहेंगे स्टार्टिंग से लेकर के अब तक सारा यहाँ पे शो करेगा। आपको क्या करना है, जनवरी 2023 के लिए अगर ये फॉर्म आपने अप्लाई किया हुआ है तो आप इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एप्लीकेशन का कंप्लीट एक स्टेटस शो करने लगेगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये आपका एक एप्लीकेशन नंबर है और इसके साथ यहाँ पे देखिए आपका एप्लीकेशन का स्टेटस जो रहेगा वो रिसीव हो चुका है नाइलिट के। यहाँ पे पेमेंट का आपका ये मोड हो चुका है, इसका मतलब पेमेंट का ट्रांजेक्शन आईडी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। आप यहाँ से टाइम टेबल वगैरह भी यहाँ पे चेकअप कर सकते हैं। इनफैक्ट आप प्रीवियस जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसका भी आप पूरा स्टेटस देख पाएंगे। प्रीवियस जो आप एग्ज़ाम दिए उसका अगर स्टेटस देखना है तो फिर से अगेन माई कोर्सेज पे जैसे आप क्लिक करेंगे, व्यू डिटेल पे आप यहाँ पे क्लिक करना है, आपको ये भी देखिए देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा कि आपने कितने कोर्सेज मतलब कंप्लीट कितने मॉड्यूल में आपने यहाँ पे पास कर लिए हैं और आपका प्रोजेक्ट अगर सबमिट हो गया तो यहाँ पे आपका ये देखिए सबमिटेड यहाँ पे दिखाएगा। और इसके बाद जुलाई 2021 या जुलाई 2022 जितने भी पेपर आपने अब तक के दिए हैं सारा स्टेटस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
अगर आप हमारे माध्यम से प्रोजेक्ट भी अपना सबमिट कराना चाहते हैं, बिल्कुल मिनिमम प्राइस में दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर के साथ आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। कुछ स्टूडेंट का ये भी समस्या हो सकता है कि उनके पास इंस्टीट्यूट के माध्यम से यूज़र आईडी एंड पासवर्ड नहीं होगा, तो वो अपना user and ID and password institute के माध्यम से ले सकते हैं। ये आपका हक है, ये आपका अधिकार है। अगर आपके पास यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं होता है तो इंस्टीट्यूट से जाके आप ले सकते हैं, अन्यथा आप दोबारा अपना user ID and password reset भी करा सकते हैं बहुत ही कम स्टेप में। गाइज उम्मीद करते हैं आपको दी गई सारी जानकारी आपको अच्छे से ए टू जेड समझ आई होगी। इसी तरीके से और भी कोर्सेज को आप परचेस करना चाहते हैं तो आप हमारे website पे विजिट करना ना भूलें। किसी भी प्रकार का आपको डाउट लगता है तो दिए गए नंबर पे आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। आप चाहें तो आप मुझसे पर्सनली भी कनेक्ट हो सकते हैं। गाइस ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लोगों तक पहुंचाना ना भूलें, क्योंकि हम आपसे एक ही रिक्वेस्ट करेंगे कि लोगों तक ये पहुंचाइए, जिससे और सभी लोगों को भी ये वीडियो का फ़ायदा मिल सके। हम मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।